मित्रों नमस्ते, आइए हम Balram Chaurasia BL knowledge point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मित्रों में शेयर करिए। अधिक से अधिक लोग अंग्रेजी बोलना सीखिए, यही हमारी कामना और कार्य करने का उद्देश्य है। मित्रों आज हम लोग पढ़ेंगे conversation between two new persons, अर्थात English conversation between two new person, दो नए व्यक्तियों के बीच अंग्रेजी बातचीत। Let one person is Aman and second person is Vikas. एक व्यक्ति यदि अमन है दूसरे को विकास मानिए। तो अमन कहता है हेलो, हेलो मतलब सुनिए या फिर नमस्ते। तो विकास कहेगा हाय, हाय माने भी होता है नमस्ते। Meaning of hi and hello is नमस्ते या गुड मॉर्निंग या गुड इवनिंग गुड नाइट, जो भी है। आप हेलो और हाय का मीनिंग समझिएगा, नमस्ते। तो अमन ने कहा हेलो, विकास से कहा अमन हेलो, तो विकास का हाय, मतलब ये अमन बोल रहा है नमस्ते जी, तो विकास भी कह रहा है नमस्ते जी। तो अमन फिर पूछ रहा है हाउ आर यू, हाल चाल पूछ रहा है कि आपका हाल कैसा है, हाउ आर यू. तो विकास कह रहा है I am fine या I am good, मतलब मैं ठीक हूँ, मैं अच्छा हूँ। एंड यू या एंड हाउ आर यू, मतलब मैं तो अच्छा हूँ लेकिन तुम कैसे हो, आप कैसे हैं। तो अमन बोल रहा है I also, I am also fine, I am also good, मैं भी ठीक हूँ, या आई अल्सो कह देने से भी हो सकता है आई अल्सो, मैं भी ठीक हूँ। डू यू स्पीक इंग्लिश, क्या तुम अंग्रेजी बोलते हो, अमन पूछ रहा है, क्या तुम अंग्रेजी बोलते हो। तो यदि आप अंग्रेजी बोलते हैं तो यस कह दीजिएगा, या फिर नहीं बोलते हैं तो नहीं बोलिएगा, या फिर थोड़ा बहुत बोलते हैं तो ए लिटिल बोलिएगा। तो विकास बोल रहा है ए लिटिल मतलब थोड़ा बहुत। Are you American, are you American, क्या तुम अमेरिकन हो, अमन से पूछ रहा है कि क्या तुम अमेरिकन हो। तो देखिए अमन बोल रहा है यस, यदि अमेरिकन है तो यस और नहीं है तो no. Yes I am American या no I am Bihari, no I am Indian, no I am Australian, जो भी है यहाँ पे बोला जा सकता है। Yes I am American, Aman ने कहा मैं अमेरिका का हूँ। तो विकास कह रहा है where are you from in America, तब अमेरिका में आप कहाँ से हैं। अमेरिका तो America is a large country, where are you from in America, आप अमेरिका में कहाँ हैं, कहाँ से हैं, अमेरिका तो बड़ा देश है। तो अमन बोल रहा है I am from California which is a famous town in America. कह रहा है मैं कैलिफोर्निया से हूँ जो अमेरिका में एक बहुत ही मशहूर शहर है। तो विकास कह रहा है I feel nice to meet you, मतलब मैं बहुत ही अच्छा महसूस करता हूँ, टू मीट यू आपसे मिलकर, आपसे मिलकर मैं बहुत ही अच्छा अनुभव कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छा महसूस कर रहा हूँ। तो अमन कह रहा है I am also feeling so nice to meet you, मैं भी आपसे मिलकर बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा महसूस कर रहा हूँ आपसे मिलकर, टू मीट यू आपसे मिलकर बहुत ही अच्छा महसूस कर रहा हूँ। इस तरह से दो व्यक्तियों के बीच अंग्रेजी में बातचीत हुआ। अब उसके बाद देख लीजिए आप, Conversation, English conversation in case of asking direction. यदि दिशा पूछना है तो उस विषय में अंग्रेजी में बातचीत कैसे होती है। मान लीजिए एक व्यक्ति है राजा, दूसरा है अनिल। तो राजा पूछ रहा है हाय राजू, हाय राजू या हाय अनिल, मतलब राजू नमस्ते या अनिल जी नमस्ते। तो अनिल जी कह रहे हैं हाय राजा, मतलब राजा नमस्ते। हाय राजू कहा गया मतलब राजू नमस्ते, तो वो भी बोले हाय राजा। अनिल भी बोल रहा है कि राजू नमस्ते। What what's up, what's up, what is up. What is up का मतलब होता है क्या चल रहा है या फिर क्या कर रहे हो। तो राजा कहेगा I am looking for railway station, मैं रेलवे स्टेशन ढूंढ रहा हूँ, मैं रेलवे स्टेशन खोज रहा हूँ। Can you tell me how to get there, क्या तुम बता सकते हो, क्या आप बता सकते हो। कैन यू टेल मी मतलब क्या आप बता सकते हो, हाउ टू गेट देयर मतलब वहाँ कैसे पहुँचा जाए, वहाँ कैसे जाया जाए, क्या आप बता सकते हैं। हाउ टू गेट देयर का मतलब वहाँ कैसे पहुँचा जाए। तो अनिल कह रहा है नो, नहीं, सॉरी, I don't know, माफ कीजिए मैं नहीं जानता हूँ। या फिर जानते होंगे तो बोलेंगे yes there is railway station, मतलब वहाँ रेलवे स्टेशन है, आप उसका एड्रेस बता दीजिएगा। मान लीजिए यहाँ से दायां लीजिए, मतलब take right and go, go for five kilometre and near a temple railway station is situated, मतलब यहाँ से दाएँ मुड़िए और पाँच किलोमीटर जाइए और एक टेम्पल के पास जो है रेलवे स्टेशन है। इस तरह से भी बताया जा सकता है। तो अनिल नहीं जानता है तो इसलिए बोल रहा है नो, सॉरी, नो, मैं नहीं जानता हूँ। सो नो, नो नहीं, सॉरी मुझे माफ करिए, I don't know, मैं नहीं जानता हूँ। तो राजा फिर पूछ रहा है I think I can take the subway to the railway station. यहाँ पे कह रहा है आई थिंक, शायद मैं, मुझे लग रहा है, I can take the subway, मुझे शॉर्टकट रास्ता लेना चाहिए या सबवे लेना चाहिए रेलवे स्टेशन जाने के लिए। Do you know where the subway is, क्या तुम जानते हो कि मतलब शॉर्टकट रास्ता या फिर वहाँ जाने का कोई दूसरा रास्ता है, मतलब कहाँ से दूसरी रास्ता है, वेयर द सबवे, कहाँ से दूसरी रास्ता है। तो अनिल का रहा श्योर, हाँ हाँ मैं जानता हूँ, इट इज ओवर देयर, यह वहाँ है, मतलब इशारा करके बता रहा है कि यह वहाँ है। तो राजा फिर पूछ रहा है where I don't see it, कहाँ से, कहाँ से, मतलब कहाँ से सबवे है, वो इशारा करके हाथ से बता रहा है। तो ये पूछ रहा है वेयर, कहाँ से, आई डोंट सी इट, मैं इसको नहीं देख पा रहा हूँ कहाँ से। तो अनिल कह रहा है अक्रॉस दिस स्ट्रीट, इस, इस स्ट्रीट, इस गली को पार करो तो दिखेगा। अक्रॉस दिस स्ट्रीट, स्ट्रीट, इस गली के पार, राजा कह रहा है, ओह I see it now thanks. ओहो अब दिख गया, दिख गया, ठीक है धन्यवाद, धन अब दिख गया, धन्यवाद, इस तरह से इसका होगा। ओह आई सी, मैं देख रहा हूँ, इट इज नाउ, अब मुझे देखने लगा, थैंक यू धन्यवाद। तो अनिल कह रहा है नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं। तो राजा फिर कह रहा है do you know if there is a rest room around there. Do you know, क्या तुम जानते हो, if there is a rest room around, क्या तुम जानते हो कि यहाँ पे कोई शौचालय है किधरो, इस तरह से पूछ रहा है। डू you know, क्या तुम जानते हो कि यहाँ पे कोई शौचालय है आसपास। अराउंड मतलब आसपास होता है, यहाँ अराउंड हियर मतलब यहाँ आसपास। तो अनिल कह रहा है yes there is one here, मतलब एक शौचालय यहाँ पे है। It is in that store या शॉप, यह जो है उस दुकान के अंदर है। कोई दुकान को इशारा कर रहा है और कह रहा है कि उस दुकान के अंदर शौचालय है। तो राजा कह रहा है थैंक यू धन्यवाद। तो अनिल कह रहा है बाय, ठीक है ठीक है बाय, फिर मिलेंगे। तो राजा कहेगा बाय बाय, ठीक है ठीक है। तो फिर अब अगला बातचीत देखिए, डू यू स्पीक इंग्लिश, यदि आप किसी से पूछना चाहते हैं क्या आप अंग्रेजी बोलना चाहते हैं तो किस तरह से शुरुआत करिएगा बीच में उनसे। तो मान लीजिए एक व्यक्ति कमल है और एक व्यक्ति रॉबर्ट है। तो कमल पूछ रहा है एक्सक्यूज मी, माफ करिएगा, आर यू अमेरिकन, क्या आप अमेरिका से हैं, आर यू अमेरिकन। तो रॉबर्ट कह रहा है नो, नहीं, यदि होगा तो यस बोलेगा, yes I am from America, मैं अमेरिका से हूँ। नो या नहीं है तो बोलेगा नो आई एम इंडियन, मैं भारतीय हूँ। तो कमल पूछ रहा है डू यू स्पीक इंग्लिश, क्या आप अंग्रेजी बोलना बोलते हैं, क्या आप अंग्रेजी बोलना जानते हैं। तो रॉबर्ट कह रहा है लिटिल, ए लिटिल मतलब थोड़ा बहुत, बट नॉट वेरी वेल, लेकिन अच्छा से नहीं बोल पाता हूँ, थोड़ा बहुत बोल लेता हूँ। यदि अच्छा से बोलते हैं तो of course I can speak English, इस तरह से बोला जा सकता है, क्यों नहीं मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ, इस तरह से भी इसका उत्तर हो सकता है। फिर उसके बाद कमल पूछ रहा है how long have you been here, मतलब कितना दिनों से आप यहाँ पे रहते हैं। How long have you been there मतलब कितना दिनों से आप यहाँ रहते रहे हैं। तो रॉबर्ट कह रहा है फॉर थ्री मंथ, मतलब तीन महीनों से। तो कमल कह रहा है व्हाट्स योर ऑक्यूपेशन, आपकी पेशा क्या है, यहाँ पे आप क्या करते हैं। व्हाट इज योर ऑक्यूपेशन, आप यहाँ पे क्या करते हैं। Robert I am student and your and yours, मतलब आई एम स्टूडेंट, मैं तो विद्यार्थी हूँ, एंड योर्स और आपका, व्हाट्स योर ऑक्यूपेशन या योर्स ऑक्यूपेशन, और तुम्हारा पेशा क्या है, तुम क्या करते हो। तो कमल कह रहा है आई एम ऑल्सो स्टूडेंट, मैं भी एक विद्यार्थी हूँ, पढ़ता हूँ, आई रीड। तो रॉबर्ट कह रहा है what is your aim of life, तुम्हारे जीवन का उद्देश्य क्या है। तो कमल बोल रहा है I want to be a doctor and you, मैं तो एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ, एंड यू, और अब तुम क्या बनना चाहते हो या आप क्या बनना चाहते हैं। तो रॉबर्ट कह रहा है I want to be, I want to be a doctor also, मैं भी एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ। तो कमल कह रहा है I am feeling so glad, मैं आपसे मिलकर बहुत ही खुश, खुशी महसूस कर रहा हूँ। And meet you, to meet you, मैं आपसे मिलकर बहुत ही खुशी महसूस कर रहा हूँ, बहुत ही खुश हूँ। रॉबर्ट कह रहा है I am also feeling so glad, मैं भी बहुत ही खुशी महसूस कर रहा हूँ। कमल बोल रहा है थैंक यू।
तो बोल रहा है ओके थैंक यू, मतलब धन्यवाद, आपको भी धन्यवाद। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती। आप सबों का दिन मंगलमय हो।